नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PathFinder Study Point में। तो UPSSSC के लिए रीजनिंग को आज आगे बढ़ाते हैं। आज ये पांचवा लेक्चर है रीजनिंग का, जिसमें हम लोग अभी number series और अल्फ़ाबेटिकल सीरीज पर ही जो है फोकस कर रहे हैं। तो जल्दी ही ये पूरा हो जाएगा, तो नेक्स्ट टॉपिक हम लोग लेंगे। तो चलिए आज के क्वेश्चंस देखते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो आपके सामने दिख रहा है, तो ये आपके सामने एक सीरीज है। इसमें क्या करना है, एल एक्स एफ तीन तीन के जोड़ों में है ये, M T J N P N O L R. इसके बाद हमको आगे की सीरीज जो है पता करनी है कि क्या होगी। तो चलिए इसको सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। तो तीन के जोड़ों में जब होता है तो हमेशा याद रखिए कि उसका कंपैरिजन आपस आगे वाले जोड़े से किया जाता है, ना कि आपस में। यानी अगर हम एल की बात करें तो एल को हम जो है एम से कंपैरिजन करना चाहिए हमको। तो एल और एम में क्या संबंध है, प्लस वन का संबंध है, एक जो है अल्फ़ाबेट आगे बढ़ रहा है। फिर वहीं अगर हम एक्स और टी की बात करें तो इसका हम संबंध देखते हैं माइनस फोर का संबंध है, यानी एक्स में से माइनस फोर अल्फ़ाबेट्स को कम करने पर, पीछे जाने पर हमको टी मिल जाएगा। और एफ और जे को हम इसी तरह से <clears throat> correlate करके देखें तो एफ और जे में क्या संबंध है, प्लस फोर का संबंध है। तो ये तो हमने एक बेसिक पैटर्न देखा, लेकिन ये आगे फॉलो हो रहा है कि नहीं हो रहा है <clears throat> इसके आधार पर ही सीरीज सॉल्व होगी। तो एम को फिर आगे देखते हैं, एम और एन में क्या है, प्लस वन। टी और पी में क्या संबंध है, माइनस फोर का है, फॉलो हो रहा है। फिर जे और एन को हम इसी तरह से फॉलो करके देखते हैं तो इसमें भी क्या है, इसमें प्लस वन का संबंध है। तो इसका मतलब ये है कि ये सीरीज जो है इस तरह से फॉलो हो रही है। आगे इसी को हम करके देखते हैं एक बार फिर। तो एन के बाद जो है अगला जो है क्या आता है, ओ आता है, यानी यहाँ पर प्लस वन का संबंध है। फिर पी को हम एल से करेंगे माइनस फोर और एन को आर से करेंगे तो प्लस फोर, सॉरी यहाँ पर प्लस फोर लिखना था, ये मैंने यहाँ, तो ये प्लस फोर का संबंध है। तो इस तरह से हमको एक पैटर्न पता चल गया है, अब हमारे लिए आसान हो जाएगा। तो हमको क्या करना है, ओ एल आर जो आखिरी सीरीज है इसके आगे का हमको पता करना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ओ में प्लस वन करेंगे, जो हमारा पैटर्न हमको मिला था, पी आ जाएगा। एल में क्या करेंगे, माइनस फोर हम करेंगे, जिससे हमको क्या मिल जाएगा, एच मिल जाएगा। और आर में क्या करेंगे, प्लस फोर करेंगे तो हमको क्या मिल जाएगा, वी मिल जाएगा। तो हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा, पी एच वी।
अगला हम सीरीज़ देखते हैं number series. इसमें क्या है, इसमें एक number series देखनी है। लास्ट में जो है क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा ये देखना है। तो तेरह, तेईस, चौंतीस, छियालीस, उनसठ और ये हमको पता करना है एक्स। तो इसमें हम सीधा सीधा संबंध देखते हैं कि क्या हो रहा है। तो तेरह और तेईस में कितना डिफरेंस है, दस का है। तेईस और चौंतीस में अगर हम डिफरेंस देखें तो ग्यारह का है। चौंतीस और छियालीस में डिफरेंस देख रहे हैं तो बारह का है, यानी एक एक अंक जो है इसमें बढ़ता जा रहा है डिफरेंस में। तो ये तेरह हो गया। तो इस तरह से अगला हमको क्या होना चाहिए, उसमें चौदह जोड़ना चाहिए, यानी उनसठ में हम चौदह जोड़ देंगे तो क्या आ जाएगा, तिहत्तर आ जाएगा, यानी तिहत्तर हमारा सेवेंटी थ्री इसका सही आंसर हो जाएगा। फिर एक श्रृंखला हमारे सामने है ए जी एल पी एस, और इसके आगे हमको पता लगाना है कि कौन सा जो है अल्फ़ाबेट आएगा। तो ए जी को हम देखते हैं कंपेयर करके तो प्लस सिक्स बढ़ रहा है स्थान। फिर जी एल में क्या हो रहा है, प्लस फाइव की बढ़ोतरी हो रही है। एल पी में प्लस फोर की बढ़ोतरी हो रही है। पी और एस में अगर देखते हैं तो प्लस थ्री की बढ़ोतरी हो रही है। तो इस तरह से अगर सीरीज को हम फॉलो करेंगे तो अगले में क्या होना चाहिए, एस में दो की बढ़ोतरी होनी चाहिए। तो एस के बाद दो अंक कौन सा आ जाएगा, यू आ जाएगा, यानी इसका जो है आंसर you correct होगा। फिर एक number series है, इसको देखते हैं। इसमें ए का मान ज्ञात करना है तो छः, ग्यारह, इक्कीस ए हमको पता करना है और इक्यासी ये हमारे पास जो हो गया। अब इसमें हम देखते हैं कि किस तरह से हम इसमें कर सकते हैं। तो छः और ग्यारह में क्या हम देख सकते हैं डिफरेंस, प्लस पाँच, यानी छः में पाँच जोड़ने पर ग्यारह प्राप्त होता है। अब हम ग्यारह और इक्कीस को इस संदर्भ में कैसे कर सकते हैं, तो जो हमको प्लस पाँच मिला है तो उसको हम क्या कर सकते हैं, उसमें दो का गुणा कर दें और ग्यारह में जोड़ दें तो हमको कितना मिल जाएगा, ये दस इसका आंसर हो जाएगा। और दस को जो हम ग्यारह में जोड़ेंगे तो हमको क्या मिल जाएगा, इक्कीस मिल जाएगा। अब इक्कीस को अगर हम देखें तो हमको यहाँ पर जो दस मिला था इसका हम यहाँ डबल करके जोड़ना पड़ेगा हमको, क्योंकि अगर हमको ये सीरीज को फॉलो करना है तो यहाँ क्या करेंगे, दस गुणे दो ये कर देंगे, यानी बीस हमको आंसर मिल जाएगा। बीस और इक्कीस आपस में जोड़ देंगे, बीस और इक्कीस यहाँ से हम जोड़ देंगे तो ए के स्थान पर हमको क्या मिल जाएगा, फोर्टी वन मिल जाएगा। अब ये देखना ज़रूरी है कि क्या ये आगे भी फॉलो कर रहा है। तो फोर्टी वन और एट्टी वन में क्या करना है, अब यहाँ हमको क्या मिला था, बीस मिला था, बीस को फिर हम दो से मल्टीप्लाई करेंगे और जो फोर्टी वन हमारे पास है ए का मान उसमें जोड़ देंगे तो फोर्टी वन में फोर्टी जोड़ने पर कितना मिल जाएगा आपको, एट्टी वन मिल जाएगा। यानी ये सीरीज जो है फॉलो हो रही है डिक्टो, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, फोर्टी वन।
नेक्स्ट जो है सीरीज में क्या है, एक, पाँच, ग्यारह, उन्नीस, उनतीस, फिर यहाँ पर एक संख्या है जो मिसिंग है जो हमको पता करना है, और उसके बाद पचपन। तो अब इसमें क्या किस श्रेणी का पालन हो रहा है, क्या नियम लग रहा है, ये हम देखते हैं। तो सबसे पहले हम हमेशा जब शुरुआत कीजिए तो हमेशा प्लस से ही शुरुआत कीजिए। सबसे पहले जो है देखा करिए कि कितने अंकों की बढ़ोतरी हो रही है। गुणा भाग वाला जो है वो बाद में जब नहीं सॉल्व होता है तो उसको भी अप्लाई करते हैं। तो एक और पाँच में क्या हो रहा है, एक में चार चार जोड़ते हैं तो पाँच आता है, फिर पाँच में छः जोड़ते हैं ग्यारह आता है, ग्यारह में हम आठ जोड़ते हैं उन्नीस आता है, उन्नीस में अगर हम दस जोड़ते हैं तो उनतीस आता है। तो इसका क्या मतलब हो गया कि सभी में दो दो अंक जो है बढ़ाकर जोड़ते रहना है सीरीज को पढ़ने के लिए। तो ये जो हमको संख्या ज्ञात करनी उसमें हमको कितना जोड़ना पड़ेगा, प्लस बारह जोड़ना पड़ेगा। तो उनतीस में हम बारह जोड़ते हैं तो हमको क्या मिलेगा, फोर्टी वन मिलेगा। फिर इसको आगे भी कर लेते हैं, फोर्टी वन में हम चौदह जोड़ते हैं तो हमको पचपन मिलता है, यानी हमारा ये वेरीफाई हो गया कि हमारा आंसर करेक्ट है, तो फोर्टी वन इसका सही आंसर हो गया। अब अगला फिर हम सीरीज देखते हैं, इक्कीस, बत्तीस, पैंतालीस, साठ, यहाँ पर क्या है हमको पता नहीं। फिर अगला है नाइन्टी सिक्स और एक सौ सत्रह। चलिए इसमें हम देखते हैं क्या हो रहा है। इक्कीस और बत्तीस के बीच में हम देखते हैं पहले तो ग्यारह अंकों की बढ़ोतरी हो रही है, फिर बत्तीस और पैंतालीस में तेरह अंकों की बढ़ोतरी हो रही है, पैंतालीस और साठ में कितना बढ़ रहा है, पंद्रह बढ़ रहा है। यानी आप देख रहे हैं कि दो दो का अंतर जो है इसमें बढ़ता जा रहा है। तो साठ में कितना हम जोड़ेंगे, सत्रह जोड़ेंगे, तब हमको यहाँ पर क्या मिल जाएगा, सतहत्तर, जो हमको पता करना था। इसको आगे फॉलो करा कर देखते हैं हम। सतहत्तर में हम कितना जोड़ते हैं, उन्नीस जोड़ते हैं तो छियानवे मिलता है, और छियानवे में हम कितना जोड़ देंगे, इक्कीस जोड़ देंगे तो एक सौ सत्रह मिलेगा। यानी हमारा वेरीफाई हो गया आंसर और सतहत्तर आंसर इसका करेक्ट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें जो है जो number series है इसमें अगले दो नंबर कौन से होंगे ये हमको बताना है। तो ग्यारह, पाँच, तेरह, दस, पंद्रह, पंद्रह, सत्रह, ये हमारे पास जो है नंबर्स हैं। इसमें अगले दो नंबर यहाँ पर यहाँ पर क्या आएगा ये हमको पता करना है। तो इस तरह में क्या होता है, इस तरह में अल्टरनेट नंबर्स में कोई ना कोई संबंध होता है।
तो उसी संबंध को हमको ढूंढना है जिससे हम जो है सही जो है आंसर तक पहुंच सके। तो अल्टरनेट नंबर्स में हम देखते हैं क्या है, ग्यारह और तेरह में क्या हो रहा है, दो की वृद्धि हो रही है, तेरह और पंद्रह में फिर दो की वृद्धि हो रही है, पंद्रह और सत्रह में फिर दो की वृद्धि हो रही है। तो अगर हम इसी सीरीज को बढ़ाएं तो सत्रह में फिर हम दो जोड़ देंगे तो कितना मिल जाएगा, उन्नीस, यानी एक अंक हमको उन्नीस प्राप्त हो गया बाद वाला। अब हम देखते हैं कि आगे क्या हो रहा है। तो पाँच और दस में क्या है, प्लस पाँच की बढ़ोतरी होती है, दस और पंद्रह में प्लस पाँच, पंद्रह और अगला अंक जो हमको ज्ञात करना है तो पंद्रह में पाँच जोड़ देंगे तो क्या मिलेगा, बीस मिलेगा। यानी यहाँ पर क्या है, बीस और उन्नीस अगले सीरीज के नंबर हैं जो ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर तेरह, तेईस, चौंतीस, छियालीस, उनसठ और अगला जो है हमको x जो है ये, यानी यहाँ पर जो क्वेश्चन मार्क था ये हमको पता करना है। तो इसमें भी हम लोग पहले प्लस वाले पैटर्न को आजमा के देखते हैं। तो तेरह और तेईस में कितने का डिफरेंस दिख रहा है आपको, दस का डिफरेंस दिख रहा है, प्लस दस का। तेईस और चौंतीस में प्लस ग्यारह का, चौंतीस और छियालीस में प्लस बारह का, छियालीस और उनसठ में प्लस तेरह का। तो अगला जो है क्या होना चाहिए, प्लस चौदह जोड़ना चाहिए। तो उनसठ में हम अगर चौदह जोड़ देंगे तो कितना मिल जाएगा हमको, तिहत्तर मिल जाएगा। इसका आंसर तिहत्तर जो है ये सही हो जाएगा। अगला हम number series देखते हैं। इसमें जो है क्या करना है हमको, इसमें अगली दो संख्याएं ज्ञात करनी। तो पंद्रह, पच्चीस, सैंतीस, इक्यावन, सड़सठ, पचासी और हमको दो संख्याएं आगे की ज्ञात करनी है कि क्या होनी चाहिए। तो चलिए इसमें पैटर्न को फॉलो कराते हैं। पहले प्लस वाले से ही शुरुआत करते हैं। तो पंद्रह और पच्चीस में, क्योंकि ये बढ़ते हुए क्रम में है इसीलिए हम प्लस में कर रहे हैं, तो प्लस दस, पच्चीस और सैंतीस में बारह अंक बढ़ रहे हैं। सैंतीस और इक्यावन में देखें तो चौदह अंकों की बढ़ोतरी हो रही है। फिर इक्यावन और सड़सठ में देखें तो हम सोलह अंक बढ़ रहे हैं और सड़सठ और पचासी में कितने अंक बढ़ रहे हैं, अट्ठारह अंक बढ़ रहे हैं। तो यानी आपको सीधा सा पैटर्न मिल गया, सभी में दो दो अंक जो है बढ़ाकर हमको बढ़ाते जाना है। तो पचासी में हम कितना जोड़ेंगे, बीस जोड़ेंगे सीधा सीधा इस सीरीज को फॉलो करने के लिए। तो पचासी में बीस जोड़ने पर हमको कितना मिल जाएगा, एक सौ पाँच। तो यानी एक संख्या हमको पता चल गई है। फिर हम बाईस जोड़ देते हैं अगले को पता करने के लिए एक सौ पाँच में, तो ये कितनी हो जाएगी, एक सौ सत्ताईस। तो हमारा जो ये आंसर है एक सौ पाँच और सत्ताईस, ये बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे हम देखते हैं पाँच, आठ, तेरह, एक्स का मान यहाँ निकालना है, चौंतीस, पचपन और एट्टी नाइन। इसमें जो है x क्या है ये हमको पता लगाना है।
तो अगर आप इस सीरीज को ध्यान से देखें तो दो जो सात सात संख्याएं आ रही उसका मान जो है उसका जोड़ अगला संख्या है। कैसे? जैसे कि पाँच और आठ को अगर आप जोड़ते हैं तो आपको क्या मिलता है, तेरह मिलता है। तो आठ और तेरह को अगर हम जोड़ें तो हमको x मिलना चाहिए। तेरह और x को जोड़ने पर हमको चौंतीस मिलना चाहिए और चौंतीस और x को जोड़ने पर हमको पचपन मिलना चाहिए। चौंतीस और पचपन को जोड़ने पर एट्टी नाइन आ रहा है, जो कि बिल्कुल सही है। तो सीधा सीधा आपको पता चल जाएगा इसमें। तो हम क्या करेंगे, आठ और तेरह को जोड़ेंगे तो हमारे पास जो है x का मान आ जाएगा, यानी आठ प्लस तेरह, तो ये इक्कीस यहाँ पर आ जाएगा, जो कि सही जो है आंसर है। फिर इसमें भी जो है क्रम देखना है, दो, पाँच, दस, सत्रह, छब्बीस, सैंतीस और अगली संख्या हमको पता करनी है। तो इसमें क्या हो रहा है, इसमें भी हम देखते हैं दो और पाँच में कितने का डिफरेंस है, तीन का है। फिर पाँच और दस में देखते हैं, पाँच का है। दस और सत्रह में सात का है। सत्रह और छब्बीस में नौ का डिफरेंस है, यानी सीधे सीधे एक सीरीज फॉलो हो रही है। फिर दो और बढ़ जाएंगे, ग्यारह का डिफरेंस आ जाएगा। तो अगले में डिफरेंस कितने का होना चाहिए, तेरह का होना चाहिए। तो सैंतीस में हम तेरह जोड़ देंगे तो हमको कितना मिल जाएगा, पचास मिल जाएगा। तो इसका आंसर पचास सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, दो छः, बीच की संख्या हमको नहीं पता है, बीस और तीस, इसमें जो बीच की संख्या छूटी हुई है इसमें देखना है कि किस तरह से जो है इसका हम मान निकाल सकते हैं। तो तो इसमें भी हम जो है एडिशन ही करके देखते हैं। तो अगर हम दो और छः को देखें तो इसमें कितनी प्लस फोर की वृद्धि हो रही है, पहले हम कंसीडर कर लेते हैं। और छः में अगर हम जो है छः जोड़ते हैं तो कितना आना चाहिए, यहाँ बारह आना चाहिए। पहले इसको मान लेते हैं, फिर आगे इसका देखते हैं। और बारह में अगर हम आठ जोड़ते हैं तो बीस आना चाहिए, और बीस में अगर हम दस जोड़ते हैं तो तीस आना चाहिए। तो ये वेरीफाई हो गया कि हमारा जो है ये सीरीज फॉलो हो रही है दो दो अंकों की वृद्धि के साथ जो है। तो यहाँ पर कितना आंसर हो जाएगा, बारह इसका आंसर हो जाएगा। फिर श्रृंखला ही देखते हैं, बारह, बाईस, तैंतीस, पैंतालीस, अट्ठावन और ए। यहाँ पर ए का मान क्या होना चाहिए ये हमको देखना है। तो बारह और बाईस में साफ साफ आपको दिख रहा है कि दस अंक बढ़ रहे हैं। बाईस और तैंतीस में कितने अंक बढ़ रहे हैं, ग्यारह अंक बढ़ रहे हैं। तैंतीस और पैंतालीस में बारह अंक बढ़ रहे हैं, यानी एक एक अंक जो है बढ़ता जा रहा है सीरीज में। तेरह प्लस तेरह कर देंगे तो अट्ठावन में कितना हमको करना पड़ेगा, प्लस चौदह करना पड़ेगा। तो अट्ठावन में चौदह हम कर देंगे तो ये कितना आ जाएगा, बहत्तर, इसका सही आंसर हो जाएगा।
अगली हम श्रेणी देखते हैं एक तीन सात, यहाँ पर हमको कुछ पता करना है, फिर इकतीस और इसके बाद ये अंक हमको पता करना है कि यहाँ पर क्या होना चाहिए, यानी हमको एक साथ जो है दो अंक पता करने हैं। तो चलिए इसको सॉल्व करके देखते हैं। तो एक के लिए कुछ नहीं करना है हमको, और हम तीन के लिए सीधे सीधे देखते हैं। तो अगर हम क्या करेंगे, एक में एक गुणे दो जोड़ देंगे तो हमको कितना मिल जाएगा, तीन मिल जाएगा। सात में इसी को अप्लाई करते हैं, इसमें क्या है, जो हमको यहाँ पर तीन मिला है यानी उसके ठीक पहले की संख्या, तो तीन में हम क्या करेंगे, दो गुणे दो कर देंगे तो हमको सात मिल जाएगा। अब अगर हम इसी श्रेणी को सही माने, इसी पैटर्न को, तो अगले में हमको क्या करना होगा, हमको सात लेना होगा जो ये वाला अंक है, प्लस चार गुणे दो, क्योंकि हम इसका डबल करते जा रहे हैं, तो चार गुणे दो ये बराबर कितना आ जाएगा, पंद्रह आ जाएगा, यानी यहाँ पर आंसर पंद्रह आना चाहिए। अब हम इकतीस पे इसको करके देखते हैं, इकतीस कैसे आएगा। तो पंद्रह अगर हमने इसको मान रखा है तो पंद्रह प्लस यहाँ पर चार था तो यहाँ पर हम आठ गुणे दो करेंगे और ये कितना मान आ जाएगा, इकतीस आ जाएगा। फिर इकतीस के अगला अंक लाने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, इकतीस में हमको प्लस करना पड़ेगा, कितना, यहाँ आठ था तो यहाँ हमने सोलह ले लिया, उसको दो से गुणा कर दिया तो ये कितना आ गया, तिरसठ आ गया, यानी अगला अंक तिरसठ हो जाएगा। तो पंद्रह और तिरसठ ये जो है यहाँ पर सीरीज जो है सही हो जाएगी। अगला जो है सीरीज में हम देखना है माइनस वन है, फिर जीरो है, फिर वन है, फिर आठ है, फिर सत्ताईस है और इसके बाद का हम हमको अंक पता करना है। तो इसमें आप देख रहे होंगे इसमें आठ भी क्यूब होता है, सत्ताईस भी क्यूब होता है, तो कहीं ना कहीं इसका क्यूब से ही संबंध है। तो पहले हम देखते हैं कैसे ये संबंध है। तो माइनस वन का अगर क्यूब करते हैं तो हमको कितना मिलता है, माइनस वन मिलता है, कोई डाउट नहीं है। जीरो का क्यूब कर लीजिए कितना मिलेगा, जीरो ही मिलेगा। वन का क्यूब कर लीजिए कितना मिलेगा, वन मिलेगा। अब क्या करेंगे, दो का क्यूब करेंगे तो हमको आठ मिल जाएगा और उसके बाद हम तीन का क्यूब करेंगे तो हमको सत्ताईस मिल जाएगा। तो यहाँ पर क्या होना चाहिए, चार का क्यूब होना चाहिए। तो चार का क्यूब कितना होता है, चौंसठ होता है। तो ये आंसर कितना आ जाएगा, सिक्सटी फोर आ जाएगा। फिर इसमें भी हमको सीरीज में देखना है कि जो है छः, चौबीस, साठ, एक सौ बीस, दो सौ दस और ये अगला अंक हमको यहाँ पर ज्ञात करना है कि ये <clears throat> क्या हो रहा है इसमें। तो छः और चौबीस में अगर डिफरेंस देखें तो अट्ठारह का डिफरेंस है। फिर चौबीस और साठ में अगर देखें तो अट्ठारह दूनी छत्तीस का डिफरेंस आ रहा है। साठ और 120 में कितने का डिफरेंस है, 60 का डिफरेंस है। 120 और 200 का डिफरेंस है तो प्लस 90 का डिफरेंस है। 210 में फिर हम क्या करेंगे, तो ये थोड़ी सी उलझी हुई सीरीज है, इसमें हमको ये कोई एक फिक्स पैटर्न अभी तक नहीं मिला है। तो हम जो इसको बढ़ोतरी हो रही इसमें भी पैटर्न तलाश करने की कोशिश कर रहे हैं। तो 18 और 36 में क्या वृद्धि हुई है, 18 की हुई है। 36 और 60 में अगर हम देखें तो प्लस 24 की वृद्धि हो रही है, और 60 और 90 में अगर हम देखें तो प्लस 30 की वृद्धि हो रही है। और इसके बाद हमको यहाँ पर अभी चूँकि अंक नहीं पता है <clears throat> तो उसके लिए हम फिर आगे देखते हैं कि क्या करना है। 18 और 24 में अगर हम देखें तो कितने का डिफरेंस आ रहा है, प्लस छः का आ रहा है। 24 और 30 में कितने का डिफरेंस आ रहा है, प्लस छः का आ रहा है। तो अगर हम इसी को जो है एक्यूरेट माने तो 30 और 6 कितना आ जाएगा, यहाँ 36 आ जाएगा। और 90 में अगर हम 36 जोड़ते हैं तो हमको कितना मिलेगा, यहाँ 126 मिलेगा। और 126 अगर 210 में हम जोड़ देते हैं तो कितना मिलेगा, 336 मिलेगा। तो इसका थोड़ा सा जो है अलग तरीका है करने का, लेकिन चूँकि और किसी तरीके से इसको सीधे सीधे नहीं सॉल्व किया जा सकता है इसलिए इसको पूरा इतना करना पड़ेगा। तो 336 इसका जो है सही आंसर हो जाएगा। फिर अगला हम देख लेते हैं क्या है सीरीज में क्या करना है, 21 12 11 और यहाँ पर जो है अगला अंक क्या होगा। तो तो आप देख रहे होंगे इसमें कोई जो है ऐसा गणितीय जो है आपस में संबंध नहीं है, इसमें केवल एक ही संबंध हमको दिख रहा है कि 21 है, 21 के अंक अगर उलट देते हैं, दहाई को इकाई में, इकाई को दहाई में कर देते हैं तो हमको 12 मिल रहा है। तो 21 और 12 में ये संबंध हो गया। तो 11 में अगर हम दहाई और इकाई के अंक पलट देंगे तो क्या होगा, 11 ही रहेगा, इसलिए इसका आंसर जो है 11 सही हो जाएगा। फिर आज का लास्ट क्वेश्चन हम सॉल्व कर लेते हैं, 5 10 15 25 40 और यहाँ पर क्या है x जो है जो हमको पता करना है। तो इसमें हम देखते हैं 5 और 10, अगर हम 5 और 10 देखते हैं तो ये 15 होता है। फिर 10 और 15 मिलके क्या बन रहा है, 25 बन रहा है। फिर 15 और 25 मिलके 40 बन रहा है। तो 25 और 40 मिलके क्या बन जाएगा, पैंसठ बन जाएगा। सीधा सा है, यानी शुरुआत के दो अंकों को जोड़ते जाइए, 5 और 10 को आपने जोड़ा तो 15, 10 और 15 को जोड़ा तो 25, 15 और 25 को जोड़ा तो आपके पास 40 आ गया, 25 और 40 को जोड़ा तो आपको पैंसठ मिल गया। तो इसका उत्तर जो है पैंसठ ठीक रहेगा।
तो <clears throat> दोस्तों आज के इस ले, ले, लेसन में इतना ही। 20 से अधिक लगभग हम लोगों ने 20 क्वेश्चन सॉल्व किए हैं। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम इसको बढ़ाएंगे और नंबर सीरीज बस दो लेक्चर और उसके बाद जो है नेक्स्ट सीरीज हम स्टार्ट करेंगे। इससे क्या है, इससे आप एक ही तरह के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर रहे हैं, जिससे ये क्वेश्चंस आपको हमेशा जो है के लिए तैयार हो जाएंगे। जितने तरीके से सॉल्व किया जा सकता है उतने तरीके से आप सॉल्व देख रहे हैं। तो अभी के लिए इतना ही। नमस्कार, धन्यवाद।